यह साचोर से आप देखिए क्योंकि वहाँ पर बीजेपी है वो लगातार पिछले तीन चुनाव से हाद आई थी सुखराम विस्नुई है वो दो अजार तेरा के अंदर जब मोधी लेर थी आप देखिए मोधी लेर के अंदर पूरे राजस्थान के अंदर कॉंगे देश को स से लगातार वहां की राजनीती के अंदर सक्रिय है चाए बीजेपी ने टिकट दिया हो या निर्दलिय लड़ना हो लेकिन वह हमेशा ऐसा देखा गया है कि चुनाव लड़ते है और इसलिए क्योंकि वहां पर ऐसा बता जाता है कि दो अजार अठारा के बाद से लगातार जो दो प्रमुख दावेदार थे जीवा राम चौधरी और दाना राम चौधरी जो की दोजार अठारा के अंदर वहां विदान सबा चुनाव लड़े थे और वहां पर चुनाव हार गए थे और वहां पर जीवा राम चौधरी ने निर्दलिय चुनाव लड़ा था और उ मैं किसी एक就是說 को ये फोन करकर बता शे, ऐसा का जा रहा है, चर्चा है कि के आपका ticket है कट गया और उसके बाद से ही लगाता है और दाना नाम चाधरी को ticket बिलने जारा है दाना नाम चाधरी है वह वहां पर सक्रिय हो जाते हैं, जीवाराम चौजरी के समर्थकों ने दो दिन पहले ही जैपूर के बीजेपी कारेले के अंदर हजारों की तादाद में लोगों थे वो एकटे होकर लगातार प्रेदर्शन करेते जीवाराम चौजरी को टिकट देने की मांग करेते तो इन दोनों की लड़ाई के अंदर चुनाव और तीनों जो चुनाव है वो भारी अंतराल से जिते हैं कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि दान जी देव जी भाई पटेल हैं वो पितले कई महीनों से लगातार तैयारी कर रहे थे साचोर विदान सबा सीर से पाइटी ने उन्हें अंदर खाने इसारा दे दिया था और वो लगातार सक्रिय थे साचोर के अंदर और उनका एक सामाजी कारेकरम भी था वहाँ पर भी जबरदस तरीके से बड़ा सकती प्रजर्शन किया था मुझे याद है वसूनजा राजी आई थी वहाँ पर भी हजारों की तादाद में लोग इकटे हुए थे और उसक से वो साचोर के अंदर पहुँचे है तो जबरदस तरीके से उनका स्वागत किया जा रहा है तस्वीरों में आप देखिए किस तरीके से उनका स्वागत किया जा रहा है लगातार वो मंदिर के दरसन पूजा आटता करके है और ऐसा बताय जाता है अगले एक दो दिनों से अपना चुनाव परचार है वो सुरू कर देंगे लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप देखिए 2018 का विदानसवा चुनाव वहां कैसा रहा, 2013 का विदानसवा चुनाव कैसा रहा और उससे पहले जो 57 चुनाव कैसे रहे ये तवाम चीज़े जानना ज़रूरी है मैंने पिछले एक, दो, तीन, चार, पांच, चुनावा का विसलेशन किया तो उसमें देखिए आप 2018 के अंदर सुकराम विसनुई जीतते हैं, 2013 के अंदर सुकराम विसनुई जीतते हैं, 2008 के अंदर जीवाराम चौजरी जीतते हैं काईदा निर्दलिय थे, क्योंकि ऐसा बताया जाता है, 2003 के अंदर जीवाराम चौजरी है, वो वहाँ से बीजेपी की टिकट पर खड़े वेते हैं, चुनाव जीत जाते हैं, लेकिन 2008 के अंदर बीजेपी है, जीवाराम चौजरी का टिकट है, वो काट जाती है, और उसके बाद में आप देखिए, हिरालाल इसनोई 1993 में भी कॉंग्रेस से चुनाव जीते हैं, और इससे पहले 1990 के अंदर बीजेपी चुनाव जीतती है, पिछेएसी के अंदर, तो ज्यादा तर यहाँ पर अगर जे एनल्सिस किया जाए, तो कॉंग्रेस ज्यादा चुनाव जीती से थे, सुक्राम इसनोई है, उन्हें 84,000 कुछ वोट मिलते हैं, मतलब 37.19% के आसपास 37% वोट मिलता है, और दाना नाम चौधरी का टिकट है, वो कर जाता है, और दाना नाम चौधरी को 25% के आसपास मद्दान मत मिलते हैं, लेकिन जीवा राम चौधरी है, फिर 2018 के अंद निर्दलिय चुनाव लड़ जाते हैं, और उस उक निर्दलिय चुनाव लड़ेते हैं तो आप देखिए, 21, मतलब तकरीमन 22% वोट हासिल करते हैं, मतलब 50,000 वोट हासिल करते हैं निर्दलिय के तौर पर, और जो BSP के 85 थे, उन्होंने भी खेल बड़ा बिगार दिया, मै 2013 के अंदर भी आप देखिए, जीवा राम चौजरी जो की BJP से चुनाव लड़ रहे थे, और कॉंग्रेस से सुखराम विस्नुई चुनाव लड़ रहे थे, जीवा राम चौजरी को तकरीमन 80,000 वोट मिलते हैं, और वहाँ पर आप देखिए, कॉंग्रेस से सुखराम वि वोट मिलते हैं, तो कुल मिलाकर आप देखिए, यहां की जो लड़ाई है, और जैसे ही देव जी भाई पर्टेल का टिकट है, वो टिकट की जो गोसना हुई है, उसके बाद से आप देखिए, लगातार वहाँ पर तमाम तरीके के पोस्टर, सोशिल मीडिया पर बहुत सबाद चुनाव नहीं होगा, जो वो चुनाव नहीं लड़े हो, तो ऐसे में बीजेपी के लिए सबसे बड़ा टास्क है, किस तरीके से जीवा राम चोधरी है, अगर वो निर्दलिये टाल तो कहीं ने कहीं बीजेपी का खेल है, वो बिगर सकता है, लेकिन देव जी सब्सक्राइब, उसके पीछे की जो रणिती है, सीधे तोर पर है कि एक सांस्द को उतारने के पीछे, उस आसपास की पास से साथ सीटे है, वहाँ पर उसका असर पड़े हैं, वो चुनावी मैदान में हैं, वो चुनाव जीतने हैं, ऐसा बताए जाता है कि देव जी भाई एक महीने बर पहले असा बताए जाता है, जो भासकर की रिपोर्ट है, साचोर के आवाज पर बकाइदा मीटिंग भी हुई थी और उसके बाद में अभी 21 सप्तंबर को दिली के अंदर देव जी भाई पटेल के आवास पर मीटिंग हुई थी, जहां पर दौनों ने इस बा जीवाराम चौदरी को मनाना अगर ऐसा हो जाता है, तो यकीन मानिये, साचोर का जो मकाबला है बड़ा दिल्चस्प होने वाला है